नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Mukul Choudhary and welcome to Wise Stock Research. So traders, अब बात करते हैं हम लोग सबसे पहले nifty की। अब nifty अपने ऑल टाइम हाई पे है, आपको यहाँ दिख रहा है nifty 21,650 के अराउंड है एंड इसने अपना यहाँ से जहाँ पर मार्केट गिरी थी एम पैटर्न बना के, यहाँ से मार्केट ने अच्छा खासा बहुत बड़ा मूव दिया था और मार्केट ने 4 दिन में पूरा का पूरा मूव कवर कर लिया। ओके, अब समझदारी क्या कहती है, देखो इस मूव में बहुत सारे लोगों ने चीजिंग में भी पैसा कमाया है, राइट। अब मेरा यहाँ प्लान बड़ा सिंपल था कि मार्केट अगर ऊपर जा रही है तो मैं यहाँ पर एम ढूंढूंगा और वहाँ पर सेल करूँगा। ओके, ये मेरा प्लान था। आज भी यही किया था, कल भी यही प्लान था। ओके, बाइंग मैंने एक बार भी यहाँ पर कॉल वाले मैंने गेम प्ले नहीं किया है। रीज़न बीइंग जब तक मेरे को डब्लू पैटर्न नहीं मिलेगा, मार्केट गिरे ना, डब्लू पैटर्न ना बनाए, जब तक मैं बाय प्लान नहीं कर रहा हूँ। ओके, अब यहाँ पर अब अपना नेक्स्ट प्लान क्या रहने वाला है इधर देखो, अगर प्राइस डिप देती है 21,600 तक, डब्लू बनाती है तो अपन बाय प्लान करेंगे। एक तो ये हो गया, राइट। अब ये 21,600 तक मिल जाए या फिर और नीचे तक आ जाए, 21,560 तक मिल जाए या 580 तक मिल जाए, जहाँ पर भी इस रीजन में कहीं पर भी अपने को डब्लू पैटर्न मिलेगा, अपन यहाँ पर बाय प्लान करेंगे। प्राइस अगर इसके ऊपर निकलती है, मैं एक बार जूम इन कर देता हूँ, आप लोगों को और ढंग से दिखाई देगा। ये देखिए, अगर प्राइस इस जोन के ऊपर निकलती है, थोड़ा रुकती है या फिर यहीं पर करके ऊपर निकलती है, इस टाइप का कोई जोन होता है, तब यहाँ पर मैं बाय प्लान करने वाला हूँ। ओके, मैं फर्स्ट कैंडल ब्रेकआउट पे बाय प्लान नहीं करने वाला। रीज़न बीइंग कि ये एक्सटेंडेड मूव है यहाँ पर, और अगर मैं इधर प्लान करूँगा बाय करके तो एक आधी कैंडल इस टाइप की ना मेरे को निकाल देगी। मेरा ट्रेलिंग एसएल 10-12 पॉइंट का होता है, तो मुझे बहुत स्पेसिफिक ट्रेड्स लेने पड़ेंगे इस अकाउंट के अंदर, मैं कहीं पर भी नहीं ले सकता। और दूसरी बात, इंडिया विक्स बढ़ गया है तो मुझे 10-12 पॉइंट के ट्रेड्स थोड़ा मुश्किल मिलेंगे। रीज़न बीइंग कि जो प्रीमियम है ऑप्शंस के वो इंक्रीज़ हो गए हैं, even at the money options के जो प्रीमियम है वो इंक्रीज़ होना चालू हो गए हैं। अब इस टाइप का हायर आपका जो विक्स होगा वो इलेक्शन तक रहने वाला है, तो मार्केट में अब आपको 10-12 विक्स नहीं मिलने वाला, अब आपको थोड़ा हाई विक्स मिलेगा। ओके, अब ये कूल डाउन आपका इलेक्शंस के बाद होगा। इलेक्शंस के अराउंड ये सबका सब आपका वही 30, 35, 40 इस टाइप के लेवल पे आपका जाने वाला है, जब ऑप्शन प्राइसेस बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाएगी। और अब ये 5 से 6 महीना जो है ये सेलर्स की पैराडाइज रहने वाली है, because यहाँ पर जो सेलर्स पहले 1,10,000 रुपये में let's say 200 रुपये की ऑप्शन बेच रहे थे, अब उन्हीं को यहाँ पर 400, 450 इतने के ऑप्शंस मिलेंगे। धीरे धीरे करके और प्राइसेस बढ़ेंगी, और जब डिटोरेशन होती है, थीटा डिके सब होता है, तब आप लगा लो जो मेल्टिंग होती है ऑप्शंस की वो बहुत नेक्स्ट लेवल होती है। सेम 2019 में भी हुआ था, सेम 2014 में भी हुआ था, तब मैं बायर होता था, तो तब मेरे को इन सब चीज़ों का आइडिया नहीं था, तो इस वजह से तब मैंने ऑप्शन बाइंग की थी far out of the money वाली, तुक्के में पैसे कमाए थे बढ़िया। तो बट स्टिल मैं आपको बता रहा हूँ कि सोच समझ के ट्रेड करना है हम लोगों को।
नाउ अब प्लान आपको बता दिया कि यहाँ पर मार्केट टिके ऊपर निकलेगी तो अपन बाय प्लान करेंगे, यहाँ पर डब्ल्यू आएगा तो अपन बाय प्लान करेंगे, ठीक है। और अगर प्राइस फिर ऊपर तक ऐसे जाती जाती है, इस टाइप से अगर ऊपर जाएगी, अगर कुछ एम बनाती है कुछ करती है, तो अपन सेल प्लान करेंगे यहाँ पर। अगर हमें लगा कि ओवर एक्सटेंडेड है, कुछ है, मतलब कुछ खास ऐसा नहीं दे रही है, तो मैं यहाँ पर सेल प्लान करूँगा, राइट। बट इस टाइप के मूव को मैं कम क्वांटिटी में ट्रेड करूँगा। मेरी जो मेजर क्वांटिटी है वो इस डब्ल्यू पे चलेगी। अगर ये मिल गया मेरे को या कोई गैप डाउन मिल गया तो नेक्स्ट लेवल है। अगर यहाँ पर कोई गैप डाउन मिल गया, ग्रीन कैंडल बन गई, तो यहाँ पर मैं फर्स्ट कैंडल पे अपनी 50% क्वांटिटी निकाल लूँगा, मतलब सॉरी डालूंगा, ऊपर जाएगा, डब्लू पैटर्न बनाएगा, यहाँ पर दोबारा ऐड करूँगा, ठीक है। डब्लू पैटर्न मेरे लिए सुपर इंपॉर्टेंट है, उसी को मैं देख के ट्रेड लेने वाला हूँ, राइट। तो ये अपना nifty का प्लान हो गया। और banknifty का क्या प्लान रहेगा उसको समझते हैं। banknifty भी यही चीज़ कर रही है, आप देख सकते हैं banknifty ने जो अपना अटमोस्ट ऑल टाइम हाई है, अगर मैं आपको दिखा दूँ यहाँ पर डेली चार्ट पे, यहाँ पर आप देख सकते हैं उसने आसानी से इसको क्लियर कर लिया है। मार्केट ने यहाँ पर बहुत वॉलेटिलिटी दी है, उसके बाद ऊपर निकल रही है। सब कुछ पॉजिटिव है, सब कुछ मार्केट के फेवर में है। बस हम लोगों को अपने आप को टाइम प्रॉपर करना है कि हमारी टाइमिंग कहाँ पर सेट बैठ सकती है। अब अपने पास ऑप्शन बड़े सिंपल हैं, या तो यहाँ पर मैं बाय करूँ, बिल्कुल भागती हुई मार्केट के अंदर मैं बाय करूँ, या फिर मैं अपने पुल बैक की वेट करूँ। ओके, तो अभी मैं इतने दिनों से पुल बैक की ही मेरी मेन मार्केट में पुल बैक ही देख रहा हूँ, उसी पे ट्रेड करने वाला हूँ, आगे भी वही करने वाला हूँ मैं। ओके, अगर मेरे को नहीं मिलेगा तो कोई टेंशन नहीं है मुझे, मेरा अकाउंट साइज़ नहीं बढ़ेगा तो एटलीस्ट मेरा अकाउंट साइज डिक्रीज भी नहीं होगा, तो मैं I am okay with that. Okay, so now अब अपना प्लान क्या रहेगा, आपका 48,200 से लेके 48,100 इस रीजन में अगर अपने को कोई डब्लू पैटर्न मिलता है तो अपन यहाँ पर क्या करेंगे, बाय प्लान करेंगे। और चलो मान लो और बड़ा मिल गया, 47,900 से लेके 48,000 इसके बीच में मिल गया, इस जोन के बीच में यहाँ पर कहीं मिल गया तो और बहुत ज़्यादा बढ़िया हो जाएगा। और यहाँ डब्लू पैटर्न मिला तो अपन यहाँ पर क्या करेंगे, बाय प्लान करेंगे। ये तो अपना बहुत सिंपल प्लान है। और अगर मान लो मार्केट ने ऊपर जाना ही है तो इस जोन के पास ऊपर मार्केट निकलती है तो यहाँ पर हम बाय प्लान करेंगे। रीज़न बीइंग कि 48,200 पे मार्केट थोड़ा सपोर्ट ले रही है, बिग राउंड नंबर है, तो अब चांसेस है कि मार्केट अगर ऊपर की तरफ ब्रेकआउट दे रही है तो अपन यहाँ पर बाय प्लान करेंगे। ये अपना प्लान रहने वाला है। और थर्ड क्या रहेगा, अगर मार्केट ऊपर भागती जा रही है एक फ्लो में, रेड कैंडल बना के एम बनाती है, कुछ करती है, तो वहाँ पर मैं सेल प्लान करूँगा और मेरा टारगेट ये रहेगा। ओके, तो ये अपना ट्रेड प्लान है banknifty में भी और nifty में भी। अब यहाँ पर क्यों इतना स्पेसिफिक रख रहा हूँ मैं चीज़ों को, because ये है चीजिंग मार्केट्स और बहुत सारे लोग हैं जिनके दिमाग में ये चीज़ आ रही है कि यार मार्केट तो ऊपर बढ़ती जा रही है, मैं तो नहीं निकाल पा रहा, मैं तो कुछ नहीं कर पा रहा। देखिए आप ना जनता को मत देखना, जनता 1 मिनट पे भी खेल रही है, 5 मिनट पे भी खेल रही है, 15 मिनट पे भी खेल रही है, और हर लेवल पे कोई ना कोई पार्टिसिपेंट है। आप जिससे भी मिलोगे वो कुछ ना कुछ अलग कर रहा है, कोई 1 मिनट पे कर रहा है, कोई 5 मिनट पे कर रहा है, कोई 4 मिनट पे कर रहा है, कोई 3 मिनट पे कर रहा है। Everyone is trying to do something on different time frames. So लोगों को कॉपी करना बंद करो, आप अपना एक प्रोसीजर बनाओ, because ये जो शेयर बाजार है ना, ये जंगल है।
आप एक कोई जानवर हो एंड आपको पानी पीने जाना है, अब आपको अपना रास्ता खुद बनाना पड़ेगा। सीधी सी बात है, आप अपनी कैपेबिलिटी देखो कि अगर आप हिरण की तरह तेज़ भाग सकते हो तो आप एक टाइम स्पेसिफिक पकड़ो कि आप फटाफट भाग के आ जाओ, और अगर आप कोई स्लो जानवर हो या आप नहीं भाग सकते हो, नहीं कुछ कर सकते हो, तो आपको अपनी स्ट्रैटेजी अलग बनानी पड़ेगी। कॉपी पेस्ट मत करिएगा, ध्यान रखिएगा इस बात को, इसमें सबसे ज़्यादा नुकसान होते हैं, राइट। एंड आप अगर मेरे चैनल पर नए हैं, आपको नहीं पता, तो हमारी कम्युनिटी है Wise Stock Research की, जिस पे एक अच्छा खासा ग्रुप बना हुआ है जहाँ पर डिस्कशंस होते हैं, लोग बहुत अच्छे डिस्कशंस करते हैं वहाँ पर। एंड यहाँ पर सब जितने भी जो मेंबर्स हैं बहुत, मैं आपको दिखा देता हूँ एक बार, आप देख सकते हैं यहाँ पर अपने ट्रेड्स भी शेयर करते हैं, जो भी चीज़ें हैं सारी चीज़ें यहाँ शेयर होती हैं एंड अपने आइडियाज़ शेयर करते हैं। सो बेसिकली यहाँ पर आपको सीखने को बहुत मिलेगा। यहाँ पर हमारा एक प्रीमियम कोर्स भी है डिसीजन पॉइंट्स का, तो आप वो भी एक्सेस कर सकते हो, जिससे आपको कैसे ट्रेड करना है, क्या करना है। यहाँ पर हमारे डाउट सेक्शन भी है जहाँ पर आप डाउट्स देख सकते हो, एंड स्विंग trading सेक्शन है, डे trading सेशन है, तो बहुत सारी चीज़ें हैं यहाँ पर, तो आपको बहुत हेल्प मिलने वाली है। तो अगर आप ज्वाइन करना चाहते हो तो आप व्हाट्सएप नंबर पर एक बार मैसेज करिए, how to join, आप मेरी जो टीम है आपको असिस्ट कर देगी क्या प्रोसीजर है ज्वाइन करने का। अगर आपको सही लगता है आप ज्वाइन कर सकते हैं। So I hope this helps. अगर आपको पसंद आई वीडियो, लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। जितना आप लाइक करेंगे उतना हमें प्रोत्साहन मिलता है। एंड अभी तक अगर आपने 2024 में trading कैसे शुरू करनी है एक इंटरमीडिएट, बिगनर या ब्रेक इवन ट्रेडर के लिए, तो आप वो वीडियो जाके ज़रूर देखिए। मैं इस वीडियो में उसको पिन कर दूंगा, आप ज़रूर जाके देखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है वो। अगर आप अपना trading करियर शुरू कर रहे हैं या फिर दोबारा से रीस्टार्ट कर रहे हैं या फिर अटके हुए हैं, do not forget to watch that video. I hope this helps. Thank you for watching.